प्रस्ण क्या है सही गलत का निशान लगाना है क्या है प्रस्ण रसोई घर का चित्र देखो और बता क्या सही है क्या गलत है चलिए हम लोग रसोई घर का चित्र देखते हैं क्या है तो याहां पर क्या है ठाली रखा तो यहां पर बहुत सारे अज़र्टन रखे अगला चित्र देखते हैं अगला चित्र चित्र क्या है यह क्या है वच्छो यह खिरकी और फिरकी से यह कों है यह बिली क्या कर रही है तो जहात रही है और क्या है यहाँ पर एक बॉक्स रखा हुगा है और क्या है बच्चो यहाँ पर क्या है अंगीठी और अंगीठी के अंदर में कौन दिख रहा है तो अंगीठी के अंदर में एक चुहा दिख रहा है ध्यान से देखोगे चुहा दि जिब रहा है और क्या है यह है तोक्री और क्या रख़ा रहा है तोक्री में लौकी है और क्या है बहुत सारे तमाचर दिख रहा है, मीश कोगरी में बहुत सारे सब्जी रखे गए रहें किताब बढ़ रही है, अब हम लोग प्रस्न देखते हैं, प्रस्न क्या है बच्चो तो प्रस्ण है कि अपो लुग रसोईभर का चित्र देख चुकी है अब उसके अमसार इस प्रस्ण का उत्तर सही गलत में हम लोग लिख सकते हैं चलिए अपो लोग देखते हैं पहला गया है पतीला चुल्ले के नीचे है अब मा खाना पका रही थी तो पतीला चुले के उपर था या चुले के नीचे था बताओ मुझे पतीला चुले के उपर था जिसमें खाना पक रहा था तो हम लोग क्या करेंगे यहां पर गलत का साइन लगाया हुगा है चलिए हम लोग अगला देखते हैं क्या है चुहा अंगीठी के अंदर है अंगीठी के अंदर क्या चुहा था या नहीं था हम लोग चित्र पर देखे हैं चुहा अंगीठी के अंदर दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखे के हम लोग साइन लगाएंगे सही का चलिए लगाते है अगला क्या है बच्चो अगला क्या है टोक्री में आम रखे हैं अब बताना है कि टोक्री में आम रखा हुआ है या सबजी रखा हुआ है बच्चो टोक्री में सबजी रखा हुआ था उसमें आम नहीं था क्या करेंगे हम लोग? यहाँ पर क्रोस का साइन लगा देंगे. चलिए लगाते हैं. और क्या है बच्चो? अक्षे चावल बिन रहा है. अब एक लड़का क्या कर रहा था? तो चावल बिन रहा था. उस लड़के का नम क्या है? अक्षे. अक्षे क्या कर रहा है? अक्षे चा चलिए लगाते हैं माँ खाना रही है या नहीं बना रही है हम लोक चित्र में देखें कि माँ खाना पका रही थी बना रही थी क्या करेंगे इसको भी सही कर निसान लगाएंगे क्या है आले में लाल्टेन रखी है अब यहां पर एक आला दिखाया हुआ था जिसमें क्या था लैंप या लाल्टेन दोनों में से कोई साभी बोल सकते हूं से इसलिए यहाँ पर क्या है? आले में लाल्टेन रखी है, उसमें क्या रखा हुआ था? उसमें लाल्टेन भी रखा हुआ है, तो क्या करेंगे? यहाँ पर यह वाग के शही है, आले में लाल्टेन रखी हुई है, क्या करेंगे? सही का निसान लगाएंगे, चलिए लगाते हैं अगला क्या है दादी किताब पढ़ रही है अब चित्र जो देखें उसमें दादी क्या कर रही है दादी किताब पढ़ रही है क्या लिखेंगे तो सही का साइन लगा देंगे चलिए सही का साइन लगाते हैं अगला क्या है सुहानी खिर्की से ज्ञाक रही है अब सुहानी खिर्की से कौन ज्ञाक रहा है सोचोर बताओ तो खिर्की से एक बिल्ली ज्ञाक रही है और बिल्ली ज्ञाक रही है क्या होगा यहां पर उसलत बिल्ली का क्या नाम है उस बिल्ली का नाम है सुहानी तो सुहानी खिर्की से जहाक रही है क्या यह सही वाक्य है या गलत वाक्य है यह वाक्य सही है उस बिल्ली का नाम है सुहानी और बिल्ली क्या कर रही है बिल्ली चित्र में खिर्की से जहाक रही है क्या करेंगे सही का निसान लगा देंगे क्या होगा अब एक बार जो हम लोग सही गलत किये हैं उसको एक साथ परते हैं पतिला चुल्धे के नीचे है गलत चुहा अंगीठी के अंदर है सही टोगरी में आम रखे है गलत टोगरी में सबजी है आम नहीं है अब छे चावल बीन रहा है सही मा खाना बना रही है सही आले में लाल्टेन रखी है सही दादी किताब पढ़ रही है सही सुहानी खिर्की से जहांग रही है सही यहाँ पर बच्चो हम लोग सही गलत देखे हैं कौन सबाग के सही है और कौन सबाग के गलत है आप इसको आप समझोगे और एक बर फिर से चित्र को दिखोगे ओके स्टेंज थैंक्यू